रेवाड़ी में पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना के तहत छत पर सौर ऊर्जा पैनल लगवाने पर हर महीने 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली प्रदान की जाएगी। इस योजना की शुरुआत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 13 फरवरी साल 2024 को की थी। ये योजना दो किलोवाट क्षमता वाली प्रणाली के लिए प्रणालीगत लागत की 60 प्रतिशत और दो से तीन किलोवाट क्षमता वाली प्रणाली के लिए अतिरिक्त प्रणालीगत लागत के 40 प्रतिशत के बराबर सीएएफए प्रदान करेगी। ऐसे में आपको बता दें कि सीएफए को तीन किलोवाट पर सीमित किया जाएगा। मौजूदा मानक कीमतों पर इसका आशय एक किलोवाट क्षमता वाली प्रणाली के लिए तीस हजार रुपये, दो किलोवाट क्षमता वाली के लिए साठ हजार रुपये और तीन किलोवाट या फिर उससे अधिक वाली प्रणाली के लिए अठहत्तर हजार रुपये की सब्सिडी से होगा। प्रस्तावित योजना के परिणाम स्वरूप आवासीय क्षेत्र में छत पर स्थापित सौर ऊर्जा के माध्यम से 30 गीगावाट की सौर क्षमता की बढ़ोतरी होगी, जिससे 1000 बीयू बिजली पैदा होगी और छत पर स्थापित सौर ऊर्जा प्रणाली के 25 साल के जीवन काल में 720 मिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड के बराबर उत्सर्जन में कमी आएगी। वहीं सरकार ने इस योजना की शुरुआत के बाद से जागरूकता बढ़ाने और इच्छुक परिवारों से आवेदन प्राप्त करने हेतु एक व्यापक अभियान शुरू किया है। इस योजना के तहत लाभ प्राप्त करने के इच्छुक परिवार पर अपना पंजीकरण करा सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि ऐसे में डीसी राहुल हुड्डा ने बताया कि इस योजना में शामिल होने वाले परिवार राष्ट्रीय पोर्टल के माध्यम से सब्सिडी के लिए आवेदन करेंगे और छत पर सौर ऊर्जा स्थापित करने के लिए एक उपयुक्त विक्रेता का चयन करने में सक्षम करेंगे। वहीं राष्ट्रीय पोर्टल स्थापित की जाने वाली प्रणाली के उचित आकार, लाभ की गणना, विक्रेता की रेटिंग आदि के बारे में प्रासंगिक जानकारी प्रदान करके परिवारों को उनकी निर्णय लेने की प्रक्रिया में सहायता प्रदान करेगा। साथ ही उन्होंने बताया कि इस योजना में शामिल होने वाले परिवार तीन किलोवाट तक के आवासीय आरटीएस प्रणाली की स्थापना हेतु वर्तमान में लगभग सात प्रतिशत के गारंटी मुक्त कम ब्याज वाले ऋण का लाभ उठाने में सक्षम होंगे। इसके जरिए शहरी स्थानीय निकाय और पंचायती राज संस्थाएं भी अपने क्षेत्रों में आरटीएस स्थापनाओं को बढ़ावा देने हेतु विभिन्न प्रोत्साहनों से लाभान्वित होंगे। तो अभी के लिए इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारी और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ इंडिया न्यूज़ पर। नमस्कार।